हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका Target for IQ में। मेरा नाम है सत्येंद्र। Bihar civil judge और बिहार APO के लिए जनरल साइंस जो है वो एक बहुत बड़ा रोल है उसका, और उसी का एक लेक्चर है ये। और I hope pre में और इसके साथ साथ मेंस में ये वीडियो आप लोगों के लिए रामबाण होगी जनरल साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसमें हम केमिस्ट्री के साथ साथ कुछ बायोलॉजी की टर्म्स को फोकस करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, यकीन मानिएगा। इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी हैं प्लीज़ वो भी देखें, पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों को इंग्लिश के कीवर्ड्स भी मैं यूज़ किए जाऊँ, ठीक है। एक है मस्टर्ड गैस है, इसका रासायनिक हथियार है के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, ये आप लोगों को याद रखना है। अमेरिका ने वियतनाम के ऊपर किया था सबसे पहले। इसके बाद है क्लोरोपिक्रिन, यह जो है एक पॉइजन लिक्विड है, यानी बिल्कुल अत्यंत विषैला द्रव्य है। बस खाली पूछ लेंगे क्या है, मेंस में भी आप लोगों के लिए बस ये लिखना आता है कि इसके वन लाइनर लिखना होता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। या मार्स गैस क्या है, तो मार्स गैस पहली बात तो मीथेन को कहते हैं, और याद रखना है दलदली या धान के खेतों में ये पाई जाती है। इसको प्राकृतिक गैस भी बोलते हैं, प्राकृतिक गैस, ठीक है। नेक्स्ट है एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस में से जो गंध आती है, जो आप स्मेल आती है, वो आती है इथाइल मरकेप्टेन की। कहीं कहीं ये मरकेप्टाइन भी है, तो इसको याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है ट्राई नाइट्रोटाइलून टी एन टी, इसकी फुल फॉर्म आ जाती है, ये ज़रूर याद रखना। और इसका उपयोग जो है वो विस्फोटक के रूप में किया जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसको ही क्या जाना जाता है, आर डी एक्स, ठीक है। आर डी एक्स की फुल फॉर्म भी आप लोगों को याद होनी ही चाहिए। और इसकी जो खोज है वो फ्रेडरिक हेनिंग ने की थी। बिहार में क्या है कि मैं आप लोगों को टॉपिक बता दे रहा हूँ, खोज और उनके खोजकर्ता ये बहुत ज़्यादा आते हैं, बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट है सी सी एल फोर यानी पायरिन, और इनके केमिकल नेम भी है, ये भी याद रखें, ठीक है, क्योंकि अब जनरल साइंस है तो पढ़ना तो पड़ेगा ही आप लोगों को। बिहार APO mains में भी आ रहा है और बिहार सीजे। अगर आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं जनरल साइंस के लिए, बिहार के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में है भाई, तो आप लोग पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह पर कर सकते हैं। और लास्ट ईयर हमारे पेड ग्रुप से काफ़ी सारे सिलेक्शंस हुए थे बिहार जुडिशरी में, जिसमें टॉप जो सिया श्रुति थी वो हमारे मेंस के पेड ग्रुप में थी, जीके और जीएस के, ठीक है। तो आप लोग इसे बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं मेंस के लिए भी और प्री के लिए भी। नेक्स्ट है रेक्सिन क्या है, तो रेक्सिन यह एक सेलुलोज नामक एक वनस्पति से निर्मित एक कृत्रिम चमड़ा है। बस क्वेश्चन आपको इतना लिखना है कि ये कि ये जो है आर्टिफिशियल लेदर है, ठीक है। नेक्स्ट है ल्यूसाइट क्या है, तो एक ये बहुत ही ज़्यादा विषैली गैस है, यानी बहुत ही ज़्यादा पॉइजन गैस है, और इसका निर्माण जो है एसिटिलीन व आर्सेनिक ट्राइक्लोराइड A S C L three की क्रिया से होता है, और इसकी उपस्थिति एल्यूमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में, बस इतना याद रखना। नेक्स्ट है गमेक्सेने, तो ये है बेंजीन हेक्साक्लोराइड को गमेक गमेक्सेने कहते हैं, ये आप लोगों को बस याद रखना। इसका उपयोग कीटनाशक जो होता है इसलिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है डीडीटी, तो डीडीटी का रासायनिक नाम बहुत आता है, डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरो, बस इसको याद रखिए। हिंदी और इंग्लिश वाले देख लें, प्रोनाउंसिएशन सेम है। डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरो, इसको अभी लिख लेंगे T T T N T की भी और डी डी टी की भी, और ये भी एक कीटनाशक है। नेक्स्ट है पाश्चुरीकरण क्या होता है? आ, ये है पाश्चुराइजेशन, ये एक जो है द्रव है जो खाद्य सामग्री के संरक्षण की एक विधि है। मतलब एक ऐसा लिक्विड प्रोसेस है जो खाने की चीज़ें होती हैं उनको किस तरीके से प्रोटेक्ट या सेव करके रखा जा सकता है। यानी द्रव को जब लंबे समय तक गर्म करके शीघ्रता से ठंडा कर लिया जाता है, जिसका उपयोग दूध में उपस्थित हानिकारक कीटाणुओं को नष्ट करने में किया जाता है। ठीक है। और नेक्स्ट है कोडम। कोडम क्या है? तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड का एक क्रिस्टलीय रूप है, बस इसका याद रखना है। क्रिस्टल क्रिस्टलीय जो फॉर्म है वो एक कोडम है, और इसमें माणिक्य और नीलम भी एल्यूमिनियम के ऑक्साइड हैं। ऑक्साइड क्या होता है एल्यूमिनियम का? जैसे बॉक्साइड है, माणिक्य है, नीलम है, तो ये एल्यूमिनियम के क्या है? ऑक्साइड है। अच्छा, एक टेबल है यहाँ पर, इसके माध्यम से मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहूँगा। जैसे यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स और कंपोनेंट्स दे रखे हैं और जिन्हें हमका उनकी इंपॉर्टेंस बतानी है। जैसे बेंजीन हेक्साक्लोराइड है तो कीटनाशी के रूप में इसका उपयोग प्रयोग होता है। मेंस में भी बस इतना ही याद है। कार्बन टेट्राक्लोराइड है तो अग्निशामक है, जो हमारे जब अग्नि लग जाती है, जहाँ पर आग लग जाती है तो आग बुझाने के लिए किस चीज़ का याद यूज़ करते हैं, तो याद रखेंगे कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशामक यंत्र है उनमें यूज़ किया जाता है। इसके साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा अग्निशामक में सी ओ टू का भी यूज़ किया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड का। आप लोगों को पता ही होगा कि जहाँ पर ऑक्सीजन नहीं है वहाँ पर गैस यानी आग जल ही नहीं सकती। इसका मतलब क्या है कि यदि कहीं पे आग लग रही है और वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा छिड़काव कर दिया जाए या वो एरिया वहाँ से ऑक्सीजन को ख़त्म कर दिया जाए तो आग खुद ब खुद वहाँ पे बुझ जाएगी। नेक्स्ट है पोटेशियम नाइट्रेट, तो ये बारूद बनाने में इसका काम आता है, इसको याद रख लेंगे। Potassium bromide photography, potassium sulphate ये उर्वरक यानी फर्टिलाइजर्स जो होते हैं उर्वरक जो उनके निर्माण में। मोनोपोटेशियम टार्ट्रेट ये जो है बेकरी जो होते हैं जहाँ पे बिस्किट वगैरह बनते हैं तो उसमें। नेक्स्ट है फेनिल फेनाइल, तो ये तो है घरेलू रोगाणुनाशी जो घर में हम यूज़ करते हैं फर्श वर्श को साफ करने के लिए फिनाइल, तो वो है। नेक्स्ट है एसीटोन, तो ये नाखून पॉलिश हटाने में। नेक्स्ट है पेट्रोल, तो पेट्रोल को क्या होता है कभी कभी हम जो सूक्ष्म धुलाई होती है, ड्राई धुलाई बैटरी वगैरह में या जो कलपुर्जे होते हैं उनको धोने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। मार्फिन क्या है, तो मार्फिन एक जो है ना पेन किलर है, बस इतना याद रखना है, यानी दर्द निवारक।
नेक्स्ट है एल्यूमिनियम सल्फेट, अग्निरोधी कपड़ों के निर्माण में, यानी यानी ऐसे जो क्लोथ्स होते हैं जो फायर को जल्दी से कैच नहीं करते हैं, तो उस वो किस चीज़ से मिलकर बने होते हैं, एल्यूमिनियम सल्फेट से। नेक्स्ट है पायरेथ्रियम, पायरेथ्रम, तो ये है मच्छर भगाने में इसका यूज़ किया जाता है। जो हमारे ये मॉस्किटो और ये आपका आपने देखा होगा ना, जो मच्छर मारने के दवाइयाँ वगैरह आती हैं या ऑल आउट वगैरह आती है, तो उसमें पायरेथ्रम का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है पोटेशियम परमैंगनेट, ये है रोगाणुनाशी के रूप में। रोगाणुनाशी मतलब जो ऐसे रोगाणुनाशी होते हैं जो शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं, यानी कीटाणु जिनसे फैलने की संभावना रहती है, उसमें इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है हाइड्रोजन परऑक्साइड, तो एच टू ओ टू तो ये सबको ही पता है कि ये क्या होता है कि चिकित्सा में जो डॉक्टरों के पास होता है ना, आपने देखा होगा डॉक्टरों के पास दो तरह के लिक्विड होते हैं, एक होता है वाइट कलर का, एक होता है आपका ब्लू कलर का। जो ब्लू कलर का होता है तो वो तो हाइड्रोजन होता है, ठीक है, और जो दूसरा सफ़ेद कलर का होता है वाइट कलर का, तो वो ये वाला बिल्कुल जो वाइट कलर का होता है वही एच टू ओ टू होता है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड उसको बोलते हैं। जब किसी घाव पे गिरते हैं ना तो वहाँ पर झकून से भी बनते हैं, वो साफ कर देता है उसको। और जबकि जो एक ब्लू कलर का होता है वो डिटॉल का होता है, ठीक है, ये ये आप लोगों को याद होना चाहिए। नेक्स्ट एक देखें भारी जल का क्या उपयोग है, तो भारी जल जो है वो जो हमारे नाभिकीय रिएक्टर होते हैं ना, न्यूक्लियर रिएक्टर, तो उनमें मंदक यानी जो ब्रेकर्स होते हैं उसमें जो है ये कोल्ड करता है उसको, यानी शीतलक के रूप में काम करता है, बस इतना याद रखेंगे। नेक्स्ट है लिथियम, तो ये वायु वायुयान जो होते हैं उनके निर्माण में तथा विद्युत रासायनिक सेल के निर्माण में होता है। लिथियम की बैटरी भी आपने सुनी होगी, ठीक है, जो लिथियम की बैटरी होती है, फ़ोन में भी जो बैटरी होती है वो लिथियम की होती है, तो उसके निर्माण में किसका यूज़ किया जाता है, लिथियम का। नेक्स्ट है क्लोरीन, तो क्लोरीन विरंजक होता है एक तो, और जल का शुद्धिकरण यानी जल में पानी में क्लोरीन डाल के भी लोग पीते हैं, ठीक है, बस इतने याद रखेंगे। जैसे उड़ीसा के तट का जितना पानी है तो लोग वहाँ के ज़्यादातर पानी जो पीते हैं पूर्वी घाट के, तो वो क्लोरीन को पानी में ही मिक्स करके पिया जाता है। नेक्स्ट है पोटेशियम परमैंगनेट, तो ये एक लाल दवा इसको बोलते हैं, रेड मेडिसिन, इसका नाम ही ऐसे ऐसे याद रखना, रेड मेडिसिन, बल्कि इसको लाल मेडिसिन ही बोलते हैं इंग्लिश में भी, ठीक है। के एम एन ओ फोर, और ये जो विरंजक है और जल के शुद्धिकरण के रूप में भी इसका आता है, वाटर प्योरीफिकेशन के बाद लिए। नेक्स्ट है ओजोन थ्री, तो अब ओजोन थ्री क्या है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो ये समताप मंडल में पाई जाती है, स्ट्रेटोस्फेयर में, ठीक है, जो हमारे वायुमंडल होता है, मान लीजिएगा पृथ्वी है तो इससे ऊपर जो है ना हमारी लेयर होती है, तो ये हमारी स्ट्रेटोस्फेयर में पाया जाता है ओजोन लेयर। और इसका काम होता है जो अल्ट्रावायलेट रेज होती है, पराबैंगनी किरणें जो सूर्य से आती है, उनको रोकने का काम करती है, ठीक है। और ये जीवाणुनाशक तथा ऑक्सीकारक के रूप में होती है, ऑक्सीडेशन के रूप में आती है। अब जो डायरेक्ट ओजोन लेयर है बहुत इंपॉर्टेंट काम करती है, लेकिन अब यहाँ पर क्या है, ओजोन है, यानी ये गैस है, तो ये भी हमारा पूरा काम करती है, उसकी एक लेयर है जो गैस की है। तो जैसे अंटार्कटिका के ऊपर अभी लॉकडाउन लगा था तो ओजोन लेयर का जो थ्री जो छेद था वो उससे फिल हो गया था। तो ये आप लोगों को याद रखना है बहुत ही ज़्यादा। इसका क्वेश्चन ये भी आता है जो इसका क्षरण हो रहा है, मतलब जो डिके हो रहा है वो किस वजह से हो रहा है, तो वो हो रहा है सी एफ सी के कारण, यानी ठीक है ग्लोबिंग वार्मिंग के कारण। अब ग्लोबिंग वार्मिंग, ओजोन थ्री और आपका एसिड रेन और आपका आर्टिफिशियल रेन, ये सारे क्वेश्चंस आप ग्रीन हाउस इफेक्ट, तो ये आपके मेंस में आते ही आते हैं, इन्हें लिख लेना आप लोग, ठीक है, एक साइड में और बाद में लिख लेना। ब्लीचिंग पाउडर क्या है, C S U L two, तो ये भी कि जीवाणुनाशक है, वो विरंजक है, यानी साफ़ सुथरा चीज़ों को साफ़ करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो ये मैंने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोगों को बताए हैं। I hope इससे दस से पंद्रह नंबर आप लोगों के प्री और मेंस में दोनों में लगाएं, बहुत आराम से जाएंगे Bihar civil judge में। और किसी अन्य एग्ज़ाम में भी आप देने जा रहे हैं, तो वनडे एग्ज़ाम में भी, तो यहाँ से आप लोग एक या दो क्वेश्चंस बहुत आराम से सिक्योर कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.